देखिए कितना अच्छा कलर आया है। देखिए इससे भी ज़्यादा ना यीस्ट का दही खाने में ज़्यादा अच्छा लगता है। मेरा birthday है तो Piyasha का नाम क्या कर रहा है।
So hello family, good morning and welcome back to my channel. Family, आशा करती हूँ आप लोग बहुत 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 अच्छे होंगे। आज तो मैं बहुत ही ज़्यादा अच्छी हूँ। क्यों, इसका रीज़न तो आप लोग को पता चलने ही वाला है। फिलहाल तो अभी घड़ी में बजा है 10 और आज मैं मस्त सोने के बाद उठी हूँ। ट्यूशन भी छुट्टी रख दी थी आज। और फैमिली मजली मम्मी लोग का जो गाय है ना वो बाहर बहुत ही ज़्यादा चिल्ला रही है, मतलब पीछे साइड में जो घर है उनका घर में, तो इसलिए थोड़ा सा आवाज़ हो रहा है, तो आप लोग थोड़ा इग्नोर करिएगा। तो चलिए बताते हैं फैमिली आज इतना ज़्यादा मैं क्यों खुश हूँ। एक्चुअली फैमिली आज है 22 मई, मतलब आज है मेरा birthday. कल रात को ही मैं मम्मी को बोल के रखी थी कि मुझे सुबह में जगाइएगा मत, मैं अपने से उठूंगी। और ट्यूशन वगैरह तो मैं छुट्टी दे दी थी जैसे मैं बताई। तो बहुत ही ज़्यादा मस्त सोने के बाद मैं अभी जस्ट उठी हूँ, उठ के चाय पी हूँ, नाश्ता अभी तक बाकी है मेरा। और अभी मैं जा रही हूँ, लेट तो होने वाला है तो इसलिए अभी मैं जा रही हूँ फटाफट बाजार करने। जो भी बाजार वगैरह है आज के लिए पापा करके रखे हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत कुछ कुछ बाकी है जो आज ही खरीदना था, इसलिए अभी मैं जाऊंगी। तो चलिए नीचे जाते हैं और फटाफट बाजार करके आते हैं।
फैमिली में मटन खरीद ली हूँ और अभी मैं देखिए आ गई हूँ मोन जिनिस में केक खरीदने के लिए। और आज इतना ज़्यादा केक का यहाँ पे वैरायटीज़ था ना फैमिली में, क्या ही बताऊँ। मुझे तो लग रहा था जितना भी केक वगैरह है और साइड में जितना भी खाना वगैरह है उसका तो आधा नाम मुझे पता भी नहीं, मतलब पैटीज वगैरह जो भी है। मैं मन तो कर रहा था कि मैं सारा खा जाऊँ, बहुत ही अच्छा लगता है मुझे खाना देख के, तो अजीब सा फीलिंग आ जाता है अंदर में। खैर लेना तो था एक ही केक, तो ही लेते हुए देखिए मैं घर जा रही हूँ। पहले तो मैं सोची थी डिक्की में अट जाएगा, लेकिन देखिए डिक्की में नहीं आटा, तो मुझे देखिए पैर के वहाँ पर रख के ले जाना पड़ा। और पता नहीं इसका हालत क्या होने वाला है, क्योंकि वहाँ पे रखने से ये तो पूरा गड़बड़ हो ही जाएगा, इसका तो आधा लग ही जाएगा डब्बा में। देखिए फैमिली आप लोग का स्ट्रॉन्ग पिंकी का हालत देखिए क्या हो गया है, जरा सी धूप में निकली कि नहीं और मेरा देखिए हालत पूरा खराब हो गया था।
तो फैमिली मैं बाजार से आ गई हूँ घर और अभी बज गया है 12 और मैं गई थी 10 बजे। सोचिए कितना टाइम लग गया है। और मम्मी सब कुछ बना ली है ऑलमोस्ट, मतलब साग वगैरह और भाजा भुजी जितना भी होता है मम्मी बना ली है। और अभी मैं जा रही हूँ खीर बनाऊंगी और साथ में मटन बनाऊंगी। तो चलिए फैमिली देखिए मैं कैसे मटन बनाती हूँ आज।
फैमिली किचन में जाने से पहले चलिए थोड़ा सा एनर्जी ड्रिंक पी लेते हैं। यहाँ पे देखिए मैं माजा लेते हुए आई थी। माजा मम्मी का बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है, लेकिन मेरा फेवरेट हमेशा स्प्राइट है। लेकिन आज मुझे स्प्राइट नहीं मिला तो इसलिए मुझे माजा लाना पड़ा। मेरे घर में जब भी ठंडाई आता है ना फैमिली, किसी को सब्र नहीं होता है, सबको लगता है कि कब पिए कब पिए। और पापा भी घर आ गए थे तो इसलिए मैं सोची क्यों ना पहले पी लेते हैं, उसके बाद फिर जाके खाना बनाएंगे।
तो देखिए फैमिली मैं कढ़ाई में तेल दे दी हूँ और यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा सा काठ गरम मसाला ले ली हूँ। यहाँ पे देखिए जीरा है, लौंग है, इलायची है, दालचीनी, सूखा मिर्च, 2 तेज़पत्ता और थोड़ा सा चीनी।
तो फैमिली आप लोग शायद सोचोगे कि मेरा ही birthday है, मैं ही गई थी केक खरीदने और मैं ही गई थी मटन लेने। तो फैमिली इसका अलावा कुछ ऑप्शन है नहीं, मुझे ही जाना पड़ता है हर साल। मेरे लाइफ में सरप्राइज नाम तो कुछ चीज़ है ही नहीं, स्पेशली birthday के टाइम, क्योंकि पापा तो काम पे रहते हैं ना, पापा को छुट्टी नहीं मिलता है। मतलब जितना भी हो सके पापा कल रात को ला कर दिए थे, लेकिन जो चीज़ मतलब इंपॉर्टेंट होता है जैसे कि मटन तो कल रात को नहीं ला पाते, तो इसलिए अभी मैं गई थी खरीदने केक वगैरह, ये सब मैं ही लाती हूँ हर साल। और पापा को छुट्टी नहीं मिलता है, अगर छुट्टी मिलता पापा को तो फिर पापा जाकर ले आते। पापा को तो दोपहर में भी छुट्टी नहीं मिलता है। आज मैं बहुत रिक्वेस्ट की हूँ दोपहर का खाना एक साथ खाएंगे ऐसे बोलकर, तो इसलिए पापा आए हैं, मैनेज करके ही आए हैं। फिर दोपहर का खाना खा के फिर चले भी जाएंगे।
प्याज बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है, तो चलिए अब दे देते हैं लहसुन का पेस्ट। और लहसुन का पेस्ट भी देखिए यहाँ पे भून गया है, तो चलिए अब दे देते हैं अदरक और जीरा का पेस्ट। अदरक और जीरा का पेस्ट भी थोड़ा सा फ्राई कर लेने के बाद दे देना है हल्दी पाउडर और साथ में रेड चिली पाउडर।
आज मैं फैमिली थोड़ा सा टॉक दही दे के बनाने वाली हूँ। और फैमिली मटन है आज 1 किलो, और ऐसे तो आधा किलो ही हम लोग के घर में आता है, हम लोग 4 जन जैसे कि है, तो आज मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही लाई, रात को भी खाएंगे इसीलिए।
जिस दिन से प्रेशर कुकर यूज़ करना मुझे आ गया है ना, उस दिन से इतना अच्छा मेरा हाथ का मटन बनता है ना फैमिली में, क्या ही बताओ। कुछ देर बाद आप लोग खुद ही देख लीजिएगा।
तो फैमिली मटन ऑलमोस्ट कौसा हो गया है और यहाँ पे देखिए मैं पापा के लिए एक पीस निकाली हूँ टेस्ट करने के लिए। तो चलिए अब आलू दे देते हैं। और आलू मम्मी फ्राई करके ऑलरेडी रखी थी, तो इसलिए मैं नहीं फ्राई की, नहीं तो फिर आप लोग सोचोगे कि आलू मैं कब फ्राई की। अब ज़्यादा नहीं, 2-3 मिनट ऐसे मसाला के साथ पकाऊंगी, उसके बाद फिर मैं प्रेशर कुकर में दे दूंगी। तो देखिए फैमिली मैं प्रेशर कुकर में चढ़ा दी हूँ। अभी ये 4 सीटी होने के बाद मैं इसको खोलूंगी, पक जाएगा तब तक। फिलहाल तो मैं अभी जा रही थोड़ा सा रेस्ट लेने, पंखा के नीचे बैठने, उसके बाद मैं ये हो जाने के बाद खीर बनाऊंगी। तो ये देखिए फैमिली, ये है फाइनल लुक मटन का। अभी थोड़ा सा इसका काम बाकी है, इसको मैं कढ़ाई में करके मीट मसाला बस डालूंगी, फिर हो जाएगा ये कंप्लीट। तो फैमिली में मटन को प्रेशर कुकर से कढ़ाई में देखिए ट्रांसफ़र कर दी हूँ और थोड़ा सा मीट मसाला दे के 2-3 बार उबाल आने तक वेट की, उसके बाद फिर मैं ढक के गैस ऑफ करके रख दी थी। चलिए अब ढक्कन खोल के देखते हैं कैसा हुआ है। तो ये देखिए फैमिली बन गया है मटन, देखिए कितना अच्छा कलर आया है देखिए।
तो फैमिली मटन बन गया है और अभी तो मैं खीर बनाने वाली थी लेकिन नहीं बना रही हूँ, क्योंकि हम लोग में है क्या कि मेरा जैसे कि birthday है तो मम्मी पापा आज खीर नहीं खाएंगे। किसी का भी birthday होता है तो उनका मम्मी पापा खीर नहीं खाते, ऐसा नियम होता है। तो आज बनाऊंगी तो फिर मैं और प्यासे ही बस खा पाऊंगी, तो इसलिए मैं नहीं बना रही हूँ। कल बनाऊंगी तो सब मिलके खा सकेंगे, इसीलिए। तो फैमिली अभी हम लोग जा रहे हैं खाना खाने। मैं सोची थी कि नहा के उसके बाद मैं खाना खाऊंगी, लेकिन 2 बज गया है, सबको ही भूख लग गया है। अगर मैं नहाने जाऊंगी तो सब मेरे वजह से वेट करेंगे, फिर मैं नहा के आऊंगी तब खाना खाएंगे, तो इसलिए मैं खाना खा ली थी, उसके बाद फिर मैं नहा लूंगी।
तो देखिए फैमिली अभी हम लोग खाना खाने बैठ चुके हैं। चलिए मैं आप लोग को दिखाती हूँ आज क्या क्या बना है। तो यहाँ पे देखिए चावल है, यहाँ पे 5 किस्म का भाजा है, मतलब ये देना ज़रूरी होता है, नियम होता है एक टाइप का। तो यहाँ पे देखिए पटल भाजा, ये है बैगन भाजा, कुमरो भाजा और एक साइड कांकरुल भाजा है और एक करेला भाजा है जो कि मेरा फेवरेट है। और यहाँ पे देखिए पुई साग है, ये पुई साग भी मेरा बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है फैमिली। और जितना भी ये भाजा भूजी साग है ये सब मम्मी बनाई है, चावल भी मम्मी बनाई है, मैं बस मटन बनाई थी। तो चलिए खाना खाते हैं।
पहले तो मैं साग से चावल खाऊंगी, उसके बाद फिर मटन से खाऊंगी। फैमिली बहुत ही यम्मी बना है। चलिए अब थोड़ा सा मेरा फेवरेट करेला भुजिया भी ले लेते हैं। और फैमिली पता है आज ना बहुत नली का पीस मिला था, एक देखिए मैं ली हूँ और एक एक करके मैं सबको ही दी हूँ। और मटन देखिए फैमिली में कुकर में बनाई होती तो देखिए कितना अच्छा सा पका है देखिए।
तो फैमिली में दही लेते आई थी और साथ में मिठाई, लेकिन मैं निकालना भूल गई थी, मैं खुद भी नहीं खाई और मम्मी सबको भी नहीं दी। तो अभी तो खाना सबका ही कंप्लीट हो गया है, तो अभी मैं निकाली हूँ देखिए देने के लिए। तो चलिए मैं बताती हूँ क्या क्या है। तो ये देखिए ये है मिष्टी दही, साथ में शुगर फ्री संदेश जो कि मम्मी का फेवरेट है। और ये देखिए ये है गोपाल भोग जो कि मेरा फेवरेट है। तो मैं 3 प्लेट ही सजाई हूँ, मेरे लिए, पियासा के लिए और मम्मी के लिए। पापा भी नहीं खाएंगे, पापा बोले कि बाद में खाएंगे। और फैमिली इसमें देखिए इसमें कुछ भी नहीं है, बस थोड़ा थोड़ा लगा हुआ है, लेकिन मैं ये खाने के लिए रख रही हूँ फ्रिज में, मैं बाद में खाऊंगी। और फैमिली पता है इससे भी ज़्यादा ना इसका दही खाने में ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए फिलहाल तो फ्रिज में रख देते हैं।
तो फैमिली अभी 6 बज गया है, मैं खाना खा के मस्त सोने के बाद नहा के अभी छत पे आई हूँ। और देखिए फैमिली अभी मैं नहा के न्यू कुर्ती पहनी हूँ। एक्चुअली यही कुर्ती मैं दोपहर में पहनने वाली थी, लेकिन लेट हो गया था तो इसलिए हम लोग खाना खाने बैठ चुके थे। तो इसीलिए देखिए अभी मैं पहनी हूँ, शाम को जब केक कटूंगी तब काम आ जाएगा। तो फैमिली अभी 8 बज गया है, पापा भी काम से आ गए हैं, तो अभी हम लोग जा रहे हैं केक कट करने। तो देखिए मैं रेडी हो गई हूँ, रेडी कुछ भी नहीं हुई हूँ, बस देखिए लिपस्टिक लगाई हूँ और नहा के जो कपड़ा पहनी थी उसी कपड़ा में ही हूँ। और मम्मी पापा को मैं बोल रही थी कपड़ा चेंज करिए अच्छा लगेगा, लेकिन मम्मी पापा बोल रहे कि नहीं तू और पियासा ही चेंज कर ले।
तो अभी पियासा रेडी हो रही है, पियासा रेडी होने के बाद हम लोग केक कट करेंगे। और फैमिली इतना ज़्यादा गर्मी है ना, क्या ही बताएं। मैं तो फैन ऑफ करके बात करती हूँ आप लोग से, आवाज़ नहीं आता इसीलिए। लेकिन आज देखिए ऊपर फैन भी चल रहा है, मेरा हालत देखिए पसीना टपकते ही जा रहा है, टपकते ही जा रहा है। बहुत ही ज़्यादा इधर गर्मी है फैमिली, बहुत ही ज़्यादा। तो चलिए फैमिली केक कट कर लेते हैं, उसके बाद फिर बात करते हैं।
तो देखिए अभी हम लोग फुल फैमिली मिलकर केक कटिंग कर रहे हैं और पापा को देखिए मुझे हंसाने के लिए कितना कुछ करते हैं। सच में पापा लोग मतलब जितना भी हम लोग बड़े क्यों ना हो जाए, लेकिन पापा लोग के पास हम लोग हमेशा छोटी बच्ची ही रहते हैं। उसके बाद देखिए मैं केक खिलाई, सबको प्रणाम की। और पता है फैमिली मतलब सब लोग थे, बस एक जन का ही कमी था, वो है रीतम का। हम लोग का रिलेशनशिप फैमिली 4 साल होने वाला है, लेकिन वो बस पहला साल ही मेरे साथ था birthday में, और मैं भी उसके साथ पहला birthday ही सेलिब्रेट की हूँ। और उसके बाद से तो बस ऑनलाइन वीडियो कॉलिंग में ही होते रहता है।
तो लीजिए फैमिली, मैं अभी तक खाई नहीं हूँ, मैं आप लोग को फर्स्ट दे रही हूँ, आप लोग खा लीजिएगा। चलिए अब मैं खाती हूँ। यहाँ पे वीडियो कॉल में रीतम है, तो पहले मैं उनको दिखाती हूँ, उसके बाद फिर मैं खाऊंगी। फैमिली केक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। उस दिन जो रीतम लाया था वो भी टेस्टी था और ये भी टेस्टी है, दोनों चॉकलेट केक ही है। तो चलिए मैं खा लेती हूँ, उसके बाद फिर आप लोग से बात करती हूँ। मैं केक दिखाना भूल ही गई थी आप लोग को, और देखिए केक कट भी कर ली हूँ। तो चलिए देखिए केक देख लीजिए, ये है ऐसा कुछ केक। ये मतलब ब्लैक फॉरेस्ट था चॉकलेट का, तो बहुत ही अच्छा टेस्टी है। लेकिन मैं ना लाते लाते इसका पूरा देखिए हालत ख़राब कर दी थी ऑलरेडी। मतलब डिक्की में नहीं आता था ना, तो पैर जहाँ रखते हैं सूटी में मैं वहीं रख के लाई, जैसे मैं सुबह में दिखाई, तो इसकी वजह से ऐसा हालत हो गया देखिए। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पियासा का और मेरा नाम है। आप लोग शायद सोचोगे मेरा birthday है तो पियासा का नाम क्या कर रहा है, तो वो बात मैं बाद में बताऊंगी। पहले आप केक देखिए, केक बहुत ही यमी है। तो फैमिली जैसे कि मैं बता रही थी, आप लोग शायद सोच रहे होंगे कि पियासा क्यों मेरे साथ केक कट की। एक्चुअली ये केक कट करना कुछ बड़ी बात नहीं है, मतलब किसी भी birthday गर्ल या फिर birthday बॉय के साथ बच्चा लोग केक कट करते हैं, ये कुछ बड़ी बात नहीं है। लेकिन केक में क्यों पियासा का नाम है आप लोग शायद सोच रहे होंगे, तो चलिए मैं बता देती हूँ। एक्चुअली पियासा का birthday मंथ है जून में, लेकिन कितना तारीख वो हम लोग को पता नहीं, मतलब पियासा को भी नहीं पता, उसका मम्मी को भी नहीं पता। होता है ये कभी कभार ऐसा फैमिली में होता है। और उसका बर्थ सर्टिफिकेट भी नहीं है। एक्चुअली वो घर में हुई थी ना, घर में गांव में जैसे होते हैं ना, घर में उसका बर्थ हुआ था, तो इसलिए उसका बर्थ सर्टिफिकेट भी नहीं है। उसका आधार कार्ड है और उसका आधार कार्ड में एक एक करके दिया गया है, मतलब जिस साल उसका बर्थ ईयर है उस साल को दिया गया है, और जनवरी का एक ऐसे करके मतलब बनाया गया है। ऐसे ही होता है, मम्मी पापा का भी तो डेट मतलब नहीं याद है बर्थ डेट, तो इसलिए मम्मी पापा का भी एक एक करके ही है। तो इसीलिए जैसे कि नेक्स्ट मंथ जून है, तो अभी तो मई चल रहा है, तो इसलिए हम और पियासा दोनों ही आज का दिन में ही हम लोग birthday सेलिब्रेट करते हैं, जिस दिन मेरा birthday है। तो बहुत सालों से ऐसे ही होते जा रहा है और आगे भी ऐसे ही चलेगा, ऐसे ही हम लोग दोनों एक ही साथ birthday सेलिब्रेट करने वाले हैं। तो फैमिली यही था वो कारण जिसके वजह से हम और पियासा एक ही साथ birthday सेलिब्रेट करते हैं। चलिए अब खाना खा लेते हैं, रात भी हो गया है और मैं बहुत ही ज़्यादा थक चुकी हूँ सुबह से।
तो फैमिली दोपहर के चावल और यहाँ पे देखिए सब्जी बचा हुआ था तो ही हम लोग खा रहे हैं।
तो फैमिली आज है सेम vlog का नेक्स्ट डे। कल रात को मैं खाना खा के सो गई थी, vlog कंटिन्यू नहीं की और vlog भी एंड नहीं कर पाई, तो अभी मैं इसलिए शूट कर रही हूँ। थोड़ा सा आवाज़ हो रहा है तो आप लोग थोड़ा सा इग्नोर कर लीजिएगा फैमिली, क्योंकि बाहर काम हो रहा है ना पास वाला आंटी के घर में, मतलब कब से ही हो रहा है काम, तो बहुत ही ज़्यादा चीची चीची आवाज़ होता है, मतलब टाइल्स बैठ रहा है ना तो इसलिए काटते हैं तो उसका आवाज़ होता है। और कुछ दिन से मतलब वो लोग ना गाना सुनते हैं तो वो भी थोड़ा थोड़ा बजता है। मैं तो जाके बोल भी नहीं सकूंगी कि गाना बंद कर दीजिए, मैं vlog बना रही हूँ, ऐसा तो होता भी नहीं है, तो इसलिए इधर उधर होकर मुझे वीडियो शूट करना पड़ता है। फिलहाल तो नीचे से बहुत ही ज़्यादा आवाज़ हो रहा था, इसलिए मैं अभी सीढ़ी में आई हूँ, छत पे आई हूँ। और देखिए यहाँ पे आकर के पीछे बकरी सबका मैं आवाज़ होती जा रहा है, होती जा रहा है। तो फैमिली जैसे कि आप लोग ने देखे कल का दिन मेरा बहुत ही अच्छा गया। और एक बात मैं आप लोग से बोलना चाहूँगी फैमिली, ये birthday सेलिब्रेट करना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। जब मैं छोटी थी तब अच्छा लगता था, बहुत ही ज़्यादा मैं एक्साइटेड होती थी कि क्या होगा आज का दिन क्या नहीं, तब अच्छा लगता था सेलिब्रेट करना। लेकिन अब अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि पता है इस दिन ऐसा होता है ना, मैं कहीं पे अपना birthday मतलब शेयर नहीं करती हूँ, मेंशन नहीं करती हूँ, ना फेसबुक में है ना इंस्टाग्राम में है, कहीं पे नहीं है। जो लोग मेरा बहुत क्लोज है उन लोग को पता होता है कि हाँ इस दिन मेरा birthday है, और ऐसे तो ज़्यादा जन को पता भी नहीं होता है। मतलब जब कोई स्टोरी देते हैं फिर स्टेटस डालते हैं ना, तभी सबको पता लगता है, तब सब हैप्पी birthday हैप्पी birthday wish करते हैं। तो मुझे अच्छा नहीं लगता है इसलिए, क्योंकि आज का दिन ऐसा होता है ना, आपका दुश्मन भी आपका मुंह में आके बोलेगा कि हैप्पी birthday, मुंह में बोलेगा हैप्पी birthday, लेकिन अंदर से तो मेरा दुश्मन ही है ना, मेरा तो बुराई चाहते हैं, तो इसलिए मुझे वो चीज़ अच्छा नहीं लगता है। और मैं तो बोल भी नहीं सकती हूँ कि आप लोग मुझे विश मत करिए, लेकिन वो लोग आज का दिन में बहुत ही शरीफ बनते हैं, बहुत ही मेरे साथ अच्छे बिहेव करते हैं, लेकिन बाकी दिन वो लोग बहुत ही ज़्यादा <laughs> मतलब पीठ पीछे बुराई करते हैं, मुंह पे भी बुराई कर देते हैं कभी कभी, इसलिए वो चीज़ मुझे अच्छा नहीं लगता है। और वैसे तो सेलिब्रेट करना ही मुझे पसंद नहीं है, लेकिन अगर मैं सेलिब्रेट करती हूँ तो मम्मी पापा को भी अच्छा लगेगा, तो इसलिए मैं करती हूँ। और सबसे मेन बात है, ये सेलिब्रेट करने के चक्कर में पकवान बनेगा घर में, सब खा पाएंगे, मैं भी खा पाऊंगी, तो इसलिए मैं करती हूँ। और प्यासा के लिए तो करना ही पड़ता है, नहीं तो फिर उसका तो कुछ birthday हम लोग सेलिब्रेट करते ही नहीं है। वैसे मेरा birthday के दिन ही दोनों जन का हो जाता है, अगर मैं अपना birthday भी सेलिब्रेट करना छोड़ दूंगी तो फिर उसका भी नहीं हो पाएगा, तो इसीलिए करते हैं। पता नहीं ये सबका अलग अलग थिंकिंग होगा फैमिली, लेकिन मेरा थिंकिंग यही है, इसीलिए मुझे अच्छा नहीं लगता है, तो इसीलिए मैं आप लोग से ये बात शेयर की। तो चलिए फैमिली, ये vlog ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा लंबा हो गया है और मैं इसको नहीं बढ़ाऊंगी, तो वीडियो के यहीं पे रखती हूँ और एंड करती हूँ। vlog अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट vlog में, तब तक के लिए बाय।